Welcome to super fast English academy दोस्तों, आपके एग्जाम के लिए बेस्ट मैं आपको देखो ये सीरीज चला रहा हूँ, करेगा। इससे पहले जितने भी चौदह पंद्रह वीडियो मैंने आपको दे रखी है, स्पेशल ओनली चौदह पंद्रह हैं, तो उनको भी आप एक बार देख करके पेपर देने जरूर जाना। दोस्तों मुझे आप सपोर्ट कर रहे हैं उसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए पहला वाला क्वेश्चन है, चलो हम टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, यहाँ पर डिस्कस करते हैं पहले वाले क्वेश्चन पर। देखिए पहला वाला क्वेश्चन है कि I came to school at the same usual time. अब इस वाले सेंटेंस में आप खुद भी सोचिए इसमें क्या गलती हो सकती है। देखिए मुद्दे की बात करता हूं मैं। पहली बात तो देखो इसमें सी वाले पॉइंट में गलती है। ऐसा मैंने क्यों बोला, उसके पीछे एक रीजन है, क्योंकि किसी भी सेंटेंस में देखो सेम और यूजुअल ये दोनों एडजेक्टिव हैं, तो दोनों एडजेक्टिव एक साथ नहीं आ सकते। मेरी बात समझना, सेम जो सेम और यूजुअल है ना, वो दोनों कैसे, वो एक ही प्रकार के हैं, मतलब दोनों ही एडजेक्टिव हैं। तो ये एक रूल होता है कि भाई अगर दो एडजेक्टिव को यूज करेंगे तो या तो इनमें कॉमा आएगा या फिर कोई कंजंक्शन आएगा, लेकिन यहां पर तो ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा, सीधे सीधे दो एडजेक्टिव लिख दिए हैं। तो ऐसा करना बिल्कुल गलत है। या तो यहां पर आप सेम लिख दीजिएगा या फिर यूजुअल लिखिएगा, एक लिखना पड़ेगा आपको। समझ में आ गया? तो इसलिए यहां पर सी वाले पार्ट में क्या है, गलती है। अब आपके समझ में आ जाएगा, आपके समझ में आज जैसे मैंने लिखा गुड एंड बैड, तो देखो गुड और बैड दोनों एडजेक्टिव है, लेकिन यहां पर मैंने एंड लगा दिया। अब मान लीजिएगा तीन एडजेक्टिव दे दिए, गुड बैड हैप्पी, तो मैं क्या करूंगा, गुड बैड गुड बैड इनके बीच में कॉमा, फिर लास्ट से पहले एंड लगा दूंगा। तो आपने देखा कि अगर एडजेक्टिव है तो या तो कॉमा आएगा दो में या फिर एंड आएगा, कोई भी कंजंक्शन आएगा, बट बेसिकली आएगा जरूर, क्योंकि दोनों को अलग भी तो करना है ना, इसलिए वो गलत हो जाएगा। सेकंड वाला है the company is using influence to persuade people to buy its refrigerators. इसमें कोई भी गलती नहीं है, ये वाला बिल्कुल सही है, नो एरर आ जाएगा। एक चीज और देख लीजिएगा कि रेफ्रिजरेटर को आप स्पेलिंग याद कर लीजिए, क्योंकि ये स्पेलिंग पूछ ली गई है आपके एग्जाम में। चलिएगा आगे क्वेश्चन है कि you should have used the money for paying your debt in instead of buying a motorcycle. इस वाले सेंटेंस को समझ लो पहले। आपको देखो ये वाला कॉन्सेप्ट है ना वो कई बार आ गया है, तो I hope जो भी इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बताते जा रहा हूं। देखो आपने कई बार, मैंने कई बार बता दिया, अगर कोई प्रीपोजिशन आ जाए तो उसके बाद जो वर्ब आती है ना वो जीरंड के रूप में आती है, मतलब वर्ब प्लस आईएनजी के रूप में। एक बात बताइए, ये जो ऑफ है ना वो ऑफ इंस्टेड ऑफ, इसके बाद जो भी वर्ब आएगी वो आईएनजी के साथ आएगी। सर जी ऐसे क्यों? क्योंकि ऑफ एक प्रपोजिशन है, ऐसा नहीं है ऑफ ही हो, या ऑन हो, ऑफ हो, अंडर, कुछ भी हो, मतलब प्रपोजिशन के बाद वर्ब मतलब आईएनजी आना चाहिए उसमें। तो बाइक में बाई के साथ आईएनजी आना चाहिए, तो ये बाइंग होना चाहिए। ये वाला रूल पता है कम से कम मैं जब से पढ़ा रहा हूं हर एक प्रैक्टिस सेट में आ ही जाता है। तो ये जीरंड वाला थोड़ा सा आप अच्छी तरह से समझ लीजिएगा, बाकी ज्यादा डिफिकल्ट ये नहीं है।
आगे देख लीजिएगा, आगे एक चीज है कि my cousin sister invites me to her birthday party. ये वाला बहुत इजी है, कई बार रिपीट हुआ है, ये सबको पता होगा कि कजन आ जाए ना तो इसके साथ न तो कभी सिस्टर लगाते हैं न कभी ब्रदर लगाते हैं। तो क्योंकि कजन के अंदर ही सिस्टर और ब्रदर छुपा रहता है। जैसे मैं आपको बता दूं, जैसे मैं, मैंने लिखा है यहां पर अनलेस, तो देखो अनलेस के अंदर, अनलेस का मतलब होता है इफ प्लस नॉट. जब इसके अंदर ऑलरेडी नॉट छुपा हुआ है तो इसके साथ जो सेंटेंस चलेगा ना उसमें नॉट नहीं आता। सेम वही वाली बात है कि जब कजन के अंदर सिस्टर ब्रदर आता है तो आपको एक्स्ट्रा लिखने की जरूरत नहीं है, तो वो आ जाएगा। समझ में आ रहा नहीं आ रहा? आ जाएगा, चिंता मत करिए। आगे देखो, जैसे आपने एक चीज और देखा होगा इंटर, अब ये चीज इंटर, तो इन मतलब ऐसे चीजें जो बहुत जरूरी होती हैं समझने के लिए, वो चीज आपको मैं बताते जा रहा हूं। आगे देख लीजिएगा, we should abide to the promise that, to की जगह पर क्या आ जाएगा, बाई आ जाएगा। क्या आ जाएगा यहां पर, बाई आ जाएगा। आगे और क्वेश्चन ले रखे हैं, ये काफी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस मैंने यहाँ पर, अ, सिलेक्ट किए हुए हैं। The car broke down and we get a taxi, मतलब क्या हुआ, कार खराब हो गई और हमको क्या एक टैक्सी लेनी पड़ी। तो आपने तीन चीज पढ़ी होंगी अपने जमाने में, आपने पढ़ा होगा हैज टू, एक होता है हैव टू और एक होता है हैड टू। बोलो यस और नो। इन सबका मतलब होता है पढ़ा पढ़ी। मतलब क्या हो गया, ये दोनों प्रेजेंट में आते हैं और ये अकेला क्या होता है, पास्ट में आता है। जैसे मुझे, मुझे दौड़ना पड़ा तो आई हैड टू रन, समझ में आ गया। मुझे खाना खाना पड़ता है तो I have to eat food, I जैसे आई हैव टू, सपोज करिए I have to sing a song, मुझे गाना पड़ता है। अगर है आ जाए पड़ता के साथ तो आपको इन दोनों में से यूज करना है। अगर मुझे जाना पड़ता था तो आपको हैड टू लगाना है। तो बेसिकली ये देख लीजिए आप, एंड से पहले टेंस कौन सा यूज हो रहा है, पास्ट, तो इसका मतलब है कि इसके बाद भी कौन सा यूज होगा, पास्ट। तो देखो यहां पर भाई ये, ये जो प्रेजेंट वाले जो दे रखे हैं ये तो आने से रहे, तो इसका मतलब है कि यहां पर सिर्फ हैड टू एकदम सही, एकदम सही सेंटेंस हो जाएगा। मतलब ये हो गया कार खराब हो गई और हमको टैक्सी लेनी पड़ी, तो इस पड़ा पड़ी में तो हैड टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। देखो वर्ब टू का यहां पर कोई मीनिंग ही नहीं है, वर्ब टू का कोई मीनिंग नहीं है, तो ये गलत हो जाएगा। आगे देख लीजिएगा, he said I use his car whenever I wanted, जब भी मुझे जरूरत होती तो मैं उसकी कार को यूज कर सकता था, उसने मुझसे ऐसा कहा था भाई। अब ये समझ लीजिए आप, यहां पर पॉसिबिलिटी को शो कर रहा है। ये देखो ये पहले क्या आ रहा है, पास्ट आ रहा है, इसका मतलब देखो आगे भी पास्ट आ रहा है, मतलब इस बीच में भी पास्ट चलेगा। तो इसका मतलब हो गया कि जो फ्यूचर और प्रेजेंट दे रखा है ये तो हट ही जाएगा। ये ऐसे करके समझा करो आप। तो पॉसिबिलिटी के लिए क्या होता है बताओ, या तो कैन आता है या फिर मे आता है। तो कैन और मे का पास्ट क्या हो जाता है बताओ, पॉसिबिलिटी संभावना के लिए या तो कुड होगा या फिर माइट हो जाएगा। तो यहां पर कुड वाला ऑप्शन एकदम सही है।
आगे देख लीजिएगा, he will not work, he is compelled. अब ये चीज आपको समझ लेनी है, काफी अच्छा क्वेश्चन है। अगर आपने ये कॉन्सेप्ट नहीं समझा मतलब आपने एक नंबर खो दिया। पहली बात तो ये समझो, जो मुद्दे की चीज है, यहाँ पर टिल और आफ्टर दो प्रेपोजिशन है ना, है ना, और प्रेपोजिशन के ये, ये जो सारे ना दो वाक्यों को नहीं जोड़ा जा सकता। प्रेपोजिशन से दो वाक्यों को कंजंक्शन से जोड़ते हैं ना दो वाक्य, तो कभी भी प्रेपोजिशन से दो वाक्यों को जोड़ा जा सकता है कि देखो एक तो ये हो गया, एक ये हो गया, तो टिल और आफ्टर ये तो प्रेपोजिशन है, ये तो आएगा ही नहीं। अब बचा इफ और अनलेस, ये देखो ये वाला सेंटेंस कैसा है, नेगेटिव है, तो अगर नेगेटिव सेंस रखना है तो आपको अनलेस यूज करना है, क्योंकि दोनों ही सेंटेंस क्या नेगेटिव सेंस दे रहे हैं। आगे देख लीजिएगा, आगे देखो द टीचर सेड डिसअपॉइंटेडली, मतलब टीचर ने बहुत दुखी पूर्वक, दो मतलब ये हो गया कि दुखी होते हुए कहा, there is in my class who can solve this problem, यानी मेरी क्लास में कोई भी नहीं है, मतलब मेरी क्लास में कोई भी नहीं है जो इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता है। यानी एक बात बताओ, एक तो ये नेगेटिव सेंस दे रहा है, क्योंकि भाई टीचर ने अगर दुखी होकर के कहा तो इसका मतलब है क्लास के अंदर कोई नहीं होगा जो उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सके, तो यानी नोबडी यहाँ पर एकदम सही हो जाएगा। मतलब टीचर ने बहुत दुखी, दुखी होकर के ये कहा कि भाई क्लास में there is nobody in the my class, यानी मेरी क्लास में कोई नहीं है जो इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सके, तो नोबडी एकदम सही हो जाएगा। आगे देख लीजिएगा, अब आपको ये सिनोनियम बताना है, तो बेसिकली सिनोनियम पर अब हम बढ़ जाते हैं। देखो जो भी इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बताते जा रहा हूं। ये समझिएगा ब्रिस्क, पहले सबका मैं स्पेलिंग बताते जाऊंगा ताकि आपको वोकैब भी अच्छा हो जाए। देखो ब्रिस्क का मतलब होता है जो एक्टिव, एक्टिव को बोलते हैं ब्रिस्क, फुर्तीला, तो एक्टिव यहां पर एकदम सही आंसर हो जाएगा। और देखो क्विक का मतलब होता है जल्दी, ब्राइट का मतलब चमकीला, और पजल का मतलब होता है परेशानी, पजल्ड, तो ये परेशानी हो जाएगा। फिलहाल में डी इसका एग्जैक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखो पेल, क्या ना पेल दे, तो पेल दे का मतलब जैसे मान लीजिएगा कोई वेल है, कोई कुआं है, अब वहां पर आप बाल्टी से पानी ले रहे हैं और नहा रहे हैं उससे, तो अगर आपको जरूरत है तो सामने वाले से क्या बोलेंगे, पेल दे। तो ये अंडरस्टैंड करो <laughs> व्हाट आई मीनिंग, समझ रहे हैं आप। तो पेल का मतलब क्या होता है, बाल्टी होता है। तो ये एक नया वर्ड है, कभी इसकी कहानी स्टोरी भी है एक पेल की। तो पेल का मतलब होता है बकेट, तो यहाँ पर बाल्टी एकदम सही हो जाएगा। पेल दे मतलब क्या होता है ना, बाल्टी दे, समझ में आ गया। चलो आगे और देखो, अच्छा मग, मग तो ये सबको आता होगा, मग का मतलब मग ही होता है। कंटेनर होता है डब्बा, एक होता है कंटेनर शिप भी होता है, आपने देखा ना पानी के अंदर कंटेनर शिप जिसमें कंटेनर लेके जाता है वो। एक होता है वैशल, वैशल मतलब बर्तनों को बोलते हैं, वैशल जहाजों को भी बोलते हैं, कहते हैं ना कंटेनर ये वैशल है, या फिर बल्क कैरियर वैशल है, या फिर, अ, जो भी है, मतलब बहुत सारे शोर वेसल्स होते हैं। चलो आगे बढ़ जाते हैं।
आगे देखो कंडोन, कंडोन का तो मतलब सबको पता होगा, कंडोन का मतलब होता है माफ कर देना, क्षमा कर देना, मतलब क्या हो गया, फॉर गिव, क्या कर देना, फॉर गिव कर देना। अंडरस्टैंड। इग्नोर का मतलब होता है न, कहना नजर अंदाज कर देना, इग्नोर करना। ओवरलुक का मतलब ध्यान में ही ना ला पाना, ध्यान ही नहीं देना। फॉरगेट का मतलब भूल जाना। आगे बढ़ जाते हैं और आगे ये एंटोनी सॉरी अपोजिट दे रखा है तो अपोजिट को भी हम एक बार डिस्कस कर लेते हैं, चलेगा। ये काफी अच्छे, देखो इनक्यूजिटिव, इनक्यूजिटिव का मतलब होता है जिसके अंदर जिज्ञासा हो, जिज्ञासु, तो इसका उल्टा क्या हो जाएगा, इंडिफरेंट, जिसके अंदर जिज्ञासा ही नहीं हो, बिल्कुल उदासीन, क्या हो जाएगा, बिल्कुल उदासीन हो जाएगा, समझ रहा है। तो उसको अब उदासीन है, इसके अंदर जिज्ञासा ही नहीं है, तो वो इंडिफरेंट कहलाता है। एक होता है इंट्रूसिव, ये देखो रिपीटेड वर्ड है। इंट्रूसिव का मतलब होता है इंटरप्ट करने वाला, दखल देने वाला। एक है कोऑपरेटिव, कोऑपरेटिव का मतलब होता है सहयोग करना, सहयोगी, सहायता। एक होता है अनसिम्पैथेटिक, तो इसका मतलब होता है जिसके अंदर सिंपैथी नहीं हो, एकदम निष्ठुर, तो ये हो जाएगा। आगे देखो dilate, D I L A T E, ये अच्छी स्पेलिंग है, याद कर लीजिएगा। डायलेट का मतलब होता है फैलाना, क्या हो जाएगा, फैलाना। उल्टा क्या हो जाएगा, कॉन्ट्रैक्ट, तो कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा मतलब उसे न फैलाया जाए, सिकोड़ के रख दिया जाए, तो इसका ऑपोजिट हो जाएगा, कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा। और देखो रोटेट का मतलब होता है कि मोड़ना, जैसे आप पानी का नल है उसे आप रोटेट करते हैं ना, तो वो रोटेट हो जाएगा, मतलब क्या हुआ, उसे आप घुमा रहे हैं आप। एक्सपेंड का मतलब फैलाना हो जाएगा। फ्रस्ट्रेट का मतलब हो जाएगा कि निराश होना, गुस्सा, फ्रस्ट्रेट है ना, फ्रस्ट्रेशन। आगे देखो बात करते हैं पब्लिसाइज करना। देखो पब्लिसाइज का मतलब होता है प्रचार करना, पब्लिक है ना, पब्लिसिटी करना, तो ये वो उसका वर्ब है ये पब्लिसाइज। पब्लिसाइज हो जाएगा प्रचार करना, तो इसका उल्टा क्या हो जाएगा, विद होल्ड, प्रचार नहीं करना मतलब रोक देना। कोई चीज अगर चारों तरफ फैल रही तो उसे आप रोक रहे हैं, तो विद होल्ड कर रहे हैं। साइलेंस, तो यहां पर एग्जैक्ट आंसर विद होल्ड हो जाएगा। एक और देख लीजिए, साइलेंस का मतलब होता है क्या होता है, मतलब एक शांत रहते हैं ना, उसको बोलते हैं साइलेंस, चुप्पी, हाँ ये ठीक वर्ड है। तो ये साइलेंस का मतलब मौन। एक होता है डिससेमिनेट का मतलब होता है कि वही एक तरह से पब्लिसाइज करना। एक होता है प्रोमी प्रो प्रोमुलगेट, तो प्रोमुलगेट का मतलब होता है प्रचार करना, किसी भी चीज को लागू करना। चलेगा, आगे और बढ़ जाते हैं, आगे जो भी इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको डिस्कस करने वाला हूं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने देखो वीडियो काफी लंबा हो जाएगा, यहाँ पर मैंने काफी सारे क्वेश्चंस यहाँ पर कवर करा दिए। बाकी देखो और भी इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस हैं अभी रह गए, तो वो मैं बहुत जल्दी इसका नेक्स्ट पार्ट अभी प्रोवाइड करने वाला हूँ, उनको भी आप एक बार अच्छी तरह से देख लेना, समझ लेना। दोस्तों यदि आप अच्छा लगा ना तो यार कमेंट करके मोटिवेट तो कर ही दिया करो ना, आपके हाथ में कमेंट है, फटाफट एक कहना ऐसी कमेंट करियो मेरे राजा, आगे क्या बोलते हैं उसे, मतलब छाती जल जाए दुश्मन की, कुछ भी है ऐसे ही। बट ओवरऑल अगर अच्छा लगता है तो यार कमेंट करके मोटिवेट।